हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुरजीत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Roof gardening. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हमारा नेशनल फ्लावर यानी लोटस के बारे में। लोटस को आप किस तरीके से अपने घर में बीज से उगा सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरीके से कमल को घर में उगाना है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए Roof gardening चैनल को और बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यहाँ पर मेरे पास कुछ लोटस के सीड्स हैं। इसको मैंने ऑनलाइन अमेज़न से ख़रीदा है। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ पाँच सीड्स निकाल लिए हैं। अब चलिए इसको ग्रो करते हैं। कमल के सीड को ग्रो करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक सैंड पेपर। आप इस तरीके का एक सैंड पेपर ले लीजिए। उसके बाद एक लोटस का सीड लेके उसका ऊपर वाला हिस्सा या फिर नीचे वाला हिस्सा जहाँ पर एक काला काला सा निशान है उसको आप इस तरीके से घिसिए और तब तक घिसिए जब तक बीज का वाइट पार्ट आपको नज़र ना आ जाए। बीज का ऊपर वाला हिस्सा बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है, इसीलिए इसको छीलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपके बीज ग्रो होने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग सकता है या फिर ग्रो नहीं भी हो सकता है। इसीलिए आप इसको ज़रूर घिसिए जब तक इसका वाइट पार्ट नज़र ना आ जाए। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे कमल के बीज में अंदर की तरफ वाइट वाइट सा कुछ दिख रहा है। इसका मतलब हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब ये बिल्कुल रेडी है ग्रो करने के लिए। अगर आपके पास सैंड पेपर नहीं है तो आप इसको किसी भी शार्प नाइफ से काट सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा और थोड़ा मुश्किल होगा इसको काटना। इसीलिए आप कोशिश कीजिए सैंड पेपर से इसको घिसने को, इससे ही आपका काम बहुत ही जल्दी हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दो बीज को काट लिया है। एक बीज का आगे का हिस्सा मैंने काटा था और दूसरे बीज का पीछे का हिस्सा। आगे वाला काटने से आपको व्हाइट पार्ट नज़र आएगा और पीछे का हिस्सा काटने से आपको इस तरीके का एक छेद नज़र आएगा।
आप चाहे तो आगे का हिस्सा भी काट सकते हैं या फिर पीछे का हिस्सा भी काट सकते हैं। किसी भी तरफ काटने से आपका बीज बहुत ही जल्दी जर्मिनेट हो जाएगा। मैंने पांच लोटस के सीड को काट लिया है। अब चलिए इसको ग्रो करते हैं। लोटस के सीड्स को ग्रो करने के लिए आप एक ग्लास में पानी भर लीजिए। उसके बाद एक एक करके सारे लोटस के सीड्स को इस पानी में डाल दीजिए। आप किसी भी पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप अगर बारिश का पानी इस्तेमाल करेंगे तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद आप इसको किसी सेमी शेड जगह पर छोड़ दीजिए जब तक इसकी जर्मिनेशन ना शुरू हो जाए। एक दिन के बाद आप देख सकते हैं पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब ज़रूरत है पानी को बदल देने का। पानी को बदलने के बाद मैं फिर से इसको किसी सेमी शेड जगह पर छोड़ दूंगा। दो दिन के बाद आप देख सकते हैं सीड्स जर्मिनेशन शुरू हो गए हैं और एक बीज से एक पौधा भी बन गया है। अब ये धीरे-धीरे बड़ा होगा और बाकी सीड से भी पौधा धीरे-धीरे निकल आएगा। आप इस पानी को तब तक चेंज ना कीजिएगा जब तक पानी का कलर येलो येलो ना हो जाए। जब तक पानी का कलर साफ रहेगा तब तक आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं। तीन दिन के बाद आप देख सकते हैं हमारे पांच सीड से तीन बीज जर्मिनेट हो चुके हैं और बाकी बीज भी जल्दी ही जर्मिनेट हो जाएंगे। चार दिन के बाद आप देख सकते हैं हमारे पांच बीज ही जर्मिनेट हो चुके हैं, लेकिन पांच बीज के लिए एक ग्लास काफ़ी नहीं है। अब ज़रूरत है इसको किसी बड़े गमले पे रखने का। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक का गमला लिया है और इसमें पानी भर लिया है। अब मैं एक-एक करके सारे पौधे को उठा के इसके अंदर रख दूंगा। आप धीरे-धीरे बिल्कुल सावधानी से पौधे को उठाएं क्योंकि ये बहुत ही नाजुक होते हैं और टूट सकते हैं। इसीलिए आप इसको बिल्कुल धीरे-धीरे सावधानी से उठा के इस गमले में रखिए। अब आप इसको क्लियरली देख सकते हैं हमारे पांच बीज ही किस तरीके से जर्मिनेट हो गए हैं।
सात दिन के बाद आप देख सकते हैं हमारा सभी पौधा अब अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है और कुछ पौधे के नीचे रूट्स भी आने शुरू हो गए हैं। पानी का कलर अब येलो येलो हो गया है, इसका मतलब अब हमें पानी को चेंज करना पड़ेगा। इसके लिए मैं धीरे-धीरे सभी पौधे को निकाल लेता हूँ, उसके बाद पानी को बदल लेता हूँ। मैंने पानी बदल लिया है। अब फिर से एक-एक करके धीरे-धीरे इसमें पौधे डाल देता हूँ। पौधे के जो नए-नए पत्ते होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा नाजुक होते हैं, इसीलिए आप इसको सावधानी से धीरे-धीरे रखिए। बारह दिन के बाद आप देख सकते हैं हमारा सभी पौधा कितनी अच्छी तरीके से ग्रो कर चुका है और सभी पौधों के नीचे बहुत सारा रूट्स आ चुके हैं। जैसे कि इस पौधे में कितने सारे रूट्स आ गए हैं आप देख सकते हैं। आप ज़रूरत है इसको रिपोर्टिंग करके एक बड़े गमले में लगाने का। यही था आज का video how to grow lotus from seed. इसका दूसरा पार्ट तब बनेगा जब मेरे लोटस के पौधे में फूल आ जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। इससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you, happy gardening.